Cash flow statement के अंदर देखा जाए, न्यू चैप्टर है, आपके एग्जाम में कितने नंबर का आएगा ये? एग्जाम के अंदर आठ नंबर का क्वेश्चन आएगा और इसके अंदर छह नंबर का एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन होगा और छह नंबर के साथ आपका दो नंबर का एम सी क्यू बेस्ड क्वेश्चन में या फिर थ्योरेटिकल पार्ट में आएगा। तो आज इस क्लास को देख के, इस क्लास को समझ के हम जो दो नंबर का क्वेश्चन आएगा वो तो डेफिनेटली डन कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। Cash flow statement सबसे पहला आपका थ्योरी पूछा जा सकता है एम सी क्यू में कि cash flow statement पे कौन सा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लगता है। तो इसके ऊपर अकाउंटिंग स्टैंडर्ड लगता है हमारा थ्री रिवाइज्ड, क्योंकि रिवाइज्ड इसलिए वर्ड लगाया गया अकाउंटिंग स्टैंडर्ड के आगे क्योंकि जो पहले accounting standard A S three था तो उसमें लगा कुछ चेंजेस करना चाहिए, तो जब चेंज कर दिया गया तो वहां पे अमेंडमेंट किया गया, उसको अकाउंटिंग स्टैंडर्ड का नाम बदल के थोड़ा सा क्या कर दिया गया, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड थ्री रिवाइज कर दिया गया। ये फर्क होता है रिवाइज में। तो हमें रिवाइज में और पहले क्या डिफरेंस था उसके अंदर जाने की कोई जरूरत नहीं है। बेसिकली कैश फ्लो, पहले हम वर्ड चैप्टर के नेम को समझते हैं। कैश फ्लो का मतलब होता है आपका, अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन की मैं बात करूं तो इस ऑर्गेनाइजेशन के कैश फ्लो का मतलब बिजनेस से बाहर कैश जा रहा है उसके ऊपर भी हमें निगरानी रखनी है, और बिजनेस के जो अंदर कैश आ रहा है इसके ऊपर भी हमें ध्यान रखना है। इस बेसिस पे हमें डिसीजन लेना है। यहाँ पे इस चैप्टर को बनाने का वैसे तो कोई भी कंपनी हो उसके हो तो ये चैप्टर का ये cash flow statement बनाना ही पड़ता है, लेकिन कोई पार्टनरशिप हो या फिर कोई सोल प्रोपराइटर हो उनको cash flow statement बनाने की कोई जरूरत नहीं है। फाइनेंशियल स्टेटमेंट की मैं बात करूं तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या क्या आता है। सबसे पहले प्रॉफिट एंड लॉस आता है, बैलेंस शीट आता है और एक नोट्स टू अकाउंट्स आता है, और एक ये भी cash flow statement financial statement का पार्ट माना जाता है। तो एक क्वेश्चन आ, आ सकता है कि cash flow statement is also part of financial statement, true और फॉल्स में पूछा जा सकता है। तो ये हमारा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का ही एक पार्ट है। तो एक तीन नंबर का कौन सा स्टैंडर्ड लगता है, ए एस थ्री, और ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट का पार्ट है। इस चैप्टर को लाने की क्या जरूरत पड़ी, लाने के जो जरूरत था, क्यों था और इससे क्या हमें फायदा मिला, मैं अभी आपको सिंपल समझ में आ जाएगा। मान लो आपका एक है यहाँ पे, सपोज करो मैंने बनाया trading and profit and loss, मैं पी एंड एल की बात कर रहा हूँ। पी एंड एल में मैंने बाय साइड में लिखा जी पी, और जी पी सपोज करो मैंने लिखा दस हजार, यहां सैलरी लिखा मैंने और सैलरी लिखा एक हजार, डेप्रीशिएशन लिखा मैंने, डेप्रीशिएशन लिखा मैंने पांच सौ, मैंने लिखा loss by fire, loss by fire पांच सौ रुपए। यहां पे मैंने इलेक्ट्रिसिटी बिल लिखा, इलेक्ट्रिसिटी बिल एक हजार। अगर मैं आपसे नेट प्रॉफिट पूछूं तो आप इजीली यहां पे फाइंड करके बता सकते हो। टोटल आ गया दस हजार, और इस दस हजार में से हम क्या करते हैं, एक एक करके इन सबको माइनस कर देते हैं, तो नेट प्रॉफिट आ गया आपका सात हजार। और हमारे माइंड में यही चल रहा होता है कि नेट प्रॉफिट हमारा कितना है, सात हजार, और यही हमारे पास कैश का बैलेंस होगा। नेट प्रॉफिट का मतलब होता है जितना मैंने पैसे कमाया, तो मेरे पास सात हजार रुपये होने चाहिए अगर मैंने सात हजार रुपये कमाया है तो सात हजार नेट होना चाहिए। लेकिन जब हम कैश को गिनने बैठते थे और एक्चुअल में जब कैश को देखते थे तो सात हजार नहीं मिल पाता था, सात हजार से ज्यादा मिलता था हमेशा। तो हमें लगता था हम कहीं ना कहीं डबल एंट्री सिस्टम में मिस्टेक कर रहे हैं, क्योंकि जब मैं कैश गिनने बैठा तो यहाँ पे कुछ ऐसे आइटम भी मैंने पी एंड एल के डेबिट में लिखा है जिसके अंदर कैश तो हमारा आउटफ्लो इनफ्लो हुआ ही नहीं, लेकिन हमारा प्रॉफिट सात हजार है। देखो जैसे डेप्रीशिएशन के लिए क्या मैंने किसी को पांच सौ रुपए दिए होंगे? नहीं दिए होंगे डेप्रीशिएशन। डेप्रीशिएशन तो मशीनरी पर चार्ज किया जाता है। क्या मैंने लॉस बाय फायर, मेरा गोडाउन में आग लगने की वजह से मेरा नुकसान हुआ, तो क्या उसके बदले मैंने किसी को पैसे दिए होंगे? नहीं दिए। तो ये हजार रुपए एक ऐसा आइटम है जिसकी वजह से हमारे बिजनेस के बाहर कैश तो गया ही नहीं। तो मैं जब कैश को गिनने बैठूंगा तो मुझे सात हजार के बदले मुझे मिलेगा कितना, हमारे पास आठ हजार। तो समस्या यही है कि हमारे कैश क्यों फर्क हो रहा है, क्योंकि जितना प्रॉफिट कमाया हमारे पास उतना ही पैसा होना चाहिए, लेकिन रिजल्ट क्या मिला हमें, जितना प्रॉफिट कमाया उतना पैसा नहीं है, कहीं उससे हमें ज्यादा मिल रहा है, जो कि कितना है हमारा आठ हजार। तो वही चीज हमें क्या करना पड़ा, एनालिसिस करना पड़ा एक एक आइटम को कि कहां से कितना एक्चुअल में कैश फ्लो होता है और कहां से नहीं होता, क्योंकि हमारा ओपनिंग कैश और क्लोजिंग कैश मिल नहीं पा रहा था। तो हम सिर्फ ओपनिंग कैश के बैलेंस को और क्लोजिंग कैश के बैलेंस को मैच करने के लिए और उसके अंदर क्या कमी है, क्यों ऐसा हो रहा है, उसको ठीक करने के लिए हमने क्या बनाया, cash flow statement. क्योंकि आपके पास प्रॉफिट कुछ और है और बैलेंस कुछ और है, क्यों ये दोनों डिफरेंस आ रहा है? हमारे पास प्रॉफिट जैसे कि सात हजार और कैश का बैलेंस कितना है आठ हजार, ऐसा क्यों डिफरेंस है? कुछ ना कुछ तो गैप है। तो हमें ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए, अपने नेट प्रॉफिट में मैं अगर हजार रुपए ऐड कर दूं तो वापस मैं बराबर पहुंच जाऊंगा। सेम ऐसे बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट का अगर एक एग्जांपल लूं मैं, तो बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट भी था, पासबुक का बैलेंस कुछ और आ रहा था, कैश बुक का कुछ और, तो कुछ चीजों को हमने एडलेस के उसको बराबर किया। तो यही बस कमी को दूर करने के लिए बेसिकली ये चैप्टर बनाया गया। और इस चैप्टर का मतलब क्या है, क्वेश्चन आता है what do you mean by the cash flow. तो ये हमारे बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन का कैश इनफ्लो और आउटफ्लो के बारे में बेसिकली बताता है कि हमारे बिजनेस में कितना कैश इनफ्लो हुआ और हमारे बिजनेस में कितना कैश आउटफ्लो हुआ। आउटफ्लो का मतलब हमने किसको कितना पेमेंट किया है, इनफ्लो का मतलब हमने कितना किससे पेमेंट रिसीव किया है।
तो जैसे जैसे ये चैप्टर आता गया तो डिटेल टेक्निकल नॉलेज और लेना पड़ गया, तो इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया गया। एक कर दिया गया ऑपरेटिंग एक्टिविटी, एक कर दिया गया इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, एक कर दिया गया फाइनेंसिंग एक्टिविटी। और अच्छे से समझने के लिए तो तीन पार्ट। सबसे पहले एक चैप्टर बनने का रीजन, बैकग्राउंड हिस्ट्री क्या है वो मैंने समझाया अभी आपको कि इसलिए बनाया गया क्योंकि डिफरेंसेस मिल जाता था। अब इन तीनों एक्टिविटी को अलग किया गया तो हमारे पास फाइनेंशियल स्टेटमेंट की बात करें तो बेसिकली फाइनेंशियल स्टेटमेंट में एक हमारे पास तो प्रॉफिट एंड लॉस है और एक बैलेंस शीट है, दो मैं बात कर रहा हूं यहां पे। तो <coughs> इन दोनों पार्ट को लेके चर्चा की गई। पी एंड एल से हमारा क्या निकलता है? Net profit. Balance sheet में यहां पे क्या होता था? Share capital, share holder fund जिसे बोलते हैं, और क्या होता था? नॉन करंट लाइबिलिटी, और क्या होता था? Current liability. यहां पे होता था फिक्स एसेट्स और इन्वेस्टमेंट और करंट लाइबिलिटी। <clears throat> अगर आप ध्यान करंट एसेट्स, अगर आप ध्यान से देखो तो करंट लाइबिलिटी और करंट एसेट्स क्यों बनता है? या तो सेल्स करने से बनता है, या परचेज करने से बनता है, या उधार माल को हमने या तो पेमेंट नहीं किया है। तो इसका मतलब करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी कहीं ना कहीं यहीं से रिलेट होता है। आप कोई भी एग्जांपल उठा के देख लो, जैसे कि मैं बोलूं आउटस्टैंडिंग रेंट तो कहां से रिलेटेड है? पी एंड एल से रिलेटेड है। मैं बोलूं डेटर करंट एसेट्स का पार्ट है तो कहां से रिलेटेड है? सेल्स से रिलेटेड है। मैं बोलूं क्रेडिटर कहां से रिलेटेड है? परचेज से रिलेटेड है। मैं बोलूं प्रीपेड एक्सपेंस कहां से रिलेटेड है? आपका पी एंड एल। तो ये दोनों पार्ट बेसिकली देखा जाए तो कहीं ना कहीं ये दोनों पार्ट रिलेट जो करता है वो वो सीधा सीधा रिलेट करता है किससे? हमारा प्रॉफिट एंड लॉस से। और इन दोनों का अपना अलग अलग इंपॉर्टेंस है। ये वाला जो पार्ट है ये होता है हमारा कि पैसा कहां से लाए हम, ये बेसिकली क्या होता है बिजनेस के लिए? कैपिटल होता है एक, ठीक है। तो ये एक अलग सोच है। और ये क्या होता है बेसिकली बिजनेस को खड़ा करने के लिए, बिजनेस के लिए क्या क्या एसेट्स है, यानी ये टोटल हमारा एक तरीके का क्या होता है एसेट्स। तो हमें देखो तीन पार्ट मिल गया। एक पार्ट की मैं बात करूं तो एक पार्ट मेरे पास ये नजर आया, ये पार्ट ये आपस में कनेक्टेड है, ये वाला पार्ट यानी पी एंड एल और करंट एसेट्स और आपस में कनेक्टेड है। रीजन, पी एंड एल के अंदर जितने भी खर्चे होंगे, इनकम होंगे, अगर उसका पेमेंट नहीं किया तो करंट लाइबिलिटी में पाया जाएगा, अगर हमने खर्चा ज्यादा कर दिया तो करंट एसेट्स में पाया जाएगा, तो कनेक्टेड है। तो इन सबको एक अलग जगह पे एनालिसिस करना पड़ा हमें, इस वाले पार्ट को एक अलग जगह पे एनालिसिस करना पड़ा, इस वाले पार्ट को एक अलग जगह पे एनालिसिस करना। तो जहां अलग अलग जगह पे एनालिसिस करने के लिए हमारे तीन पार्ट में डिवाइड हो गया cash flow statement. तो इस वाले पार्ट के अंदर बिजनेस को चलाने के लिए काम आता है, सेल्स करना, परचेज करना, सैलरी पेड करना, वेजेस पेड करना, डिस्काउंट रिसीव करना, ये एक तरीके से बिजनेस को ऑपरेट करने के काम आता है। तो इसलिए इस वाले पार्ट को कहा गया कैश फ्लो होगा, जो भी इस वाले पार्ट से कैश लेन देन जाएगा हम उसको रखेंगे ऑपरेटिंग एक्टिविटी में।
ठीक है। और क्यों बोला गया? क्योंकि ये बिजनेस को जनरली देखो, आप खुद सोचो, सेल्स, परचेज, डेटर, क्रेडिटर, ये बिजनेस को ऑपरेशन के तो काम आता है। तो इस वाले पार्ट से जो एक्टिविटी होगा, कैश फ्लो इनफ्लो हो चाहे आउटफ्लो हो, इसको हम एक अलग जगह पे रखेंगे और उसका एक अलग से हम हेडिंग बना के रखेंगे, जिसका नाम दे दिया गया cash flow from operating activity. ठीक है। अब रह गया भाई इस वाले पार्ट को तो कर लिया, अब इसको एनालिसिस करना था। ये जो ये वाला पार्ट था हमारा, ऐसा पार्ट था जो कि कर्जा लेन देन से हमारा था, हम यहाँ पे पैसा लेते थे और उसके ऊपर ब्याज दिया जाता था, एक तरीके से कैपिटल का पार्ट माना जाता था। तो इस वाले से जो भी, इस वाले पॉइंट से जो भी हमारा पैसा आएगा पैसा जाएगा, उसको एक अलग हेडिंग दिया गया, उसको अलग हेडिंग दिया गया। बेसिकली ऐसे पॉइंट जहां पे डिबेंचर वगैरह होता है उसे फाइनेंस बोलते हैं, फाइनेंस से रिलेटेड है। फाइनेंस यानी पैसा ही लेना, कर्जा लेना क्या होता है हमारा, फाइनेंस होता है। तो इसको रखा गया cash flow from financing activity. और बिजनेस चलाने के लिए आपको वहां पे पूंजी लगाना पड़ेगा, पूंजी का मतलब क्या, इन्वेस्टमेंट एसेट्स में करना पड़ेगा, और उसके बाद बिल्डिंग हो चाहे मशीनरी हो चाहे आप कहीं और इन्वेस्टमेंट करो। तो ये वाला हिस्सा था, बोला भाई इस वाले पार्ट को तो ऐसा करेंगे, इस वाले पार्ट के लिए एक अलग हेडिंग जनरेट करो, ताकि जब एनालिसिस करने बैठे हम तो एनालिसिस करने पे हमें क्लियरिटी पता चल जाए कि ये इस वाले पार्ट का पैसा आया और गया पता चले, ये इस वाले पार्ट का पैसा कितना आया और गया पता चले, और ये इस वाले तीन हिस्से में, इसको बेसिकली हम बोलते हैं इन्वेस्टमेंट, इसको बोलते हैं हम इन्वेस्टमेंट। तो इसको रखा गया cash flow from investing activity में। तो यहां से ना हम खर्चों को भी जज कर सकते हैं। मैं बोलूं बिल्डिंग, तो आपका आंसर है सर ये तो इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है। लेकिन अगर आप बोलते हो सर बिल्डिंग और आप पी एंड एल के अंदर ढूंढते हो तो आपका कॉन्सेप्ट ही नहीं पता आपको। फिर अगर मैं बोलता हूं कि डिबेंचर, आप सोचते हो डिबेंचर पी एंड एल के अंदर फाइनेंसिंग का पार्ट है, मैंने बोला डिबेंचर तो आपको पता होना चाहिए कि ये तो सीधा कहां का पार्ट है, फाइनेंसिंग का। अगर आप कंफ्यूज होते हो कि सर डिबेंचर ऑपरेटिंग में जाएगा या इन्वेस्टिंग में जाएगा, तो इसका मतलब आप कॉन्सेप्ट नहीं जानते। कॉन्सेप्ट क्या कहता है, फाइनेंस से रिलेटेड जो भी पैसा इनफ्लो और आउटफ्लो होगा उसको कौन से एक्टिविटी में रख दिया गया, फाइनेंसिंग। फिक्स एसेट्स और इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, यानी नॉन करंट इन्वेस्टमेंट की मैं बात कर रहा हूं, उससे रिलेटेड जो भी होगा वो कहां रखा गया, इन्वेस्टिंग। और प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड और करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी से रिलेटेड कहां जाएगा हमारा, ऑपरेटिंग एक्टिविटी। सिर्फ दो पार्ट इसके अंदर छोड़ा गया है, कैश और कैश एंड इक्विवेलेंट को, बस हम डिस्कस करेंगे। मैं बोलूं जैसे रेंट, बताओ किसका पार्ट है, operating activity. Electricity operating activity का पार्ट है। ऐसे ही साथ के साथ और क्या बताया गया इसके अंदर, भाई फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट आप एक्चुअल तभी हो गए अगर इससे होने वाला खर्चा भी आप यहीं पुट करो।
इससे होने वाला भी खर्चा, जैसे इंटरेस्ट ऑन लोन, भले ही हम पी एंड एल के डेबिट में दिखाते हैं, लेकिन एक्चुअलिटी कहां है, यहां से है वो। तो अगर मैं बोलूं इंटरेस्ट ऑन लोन तो आपका आंसर आना चाहिए सर ये फाइनेंसिंग एक्टिविटी का है। आता भले ही पी एंड एल में, लेकिन हमें यहां से हटाएंगे, जब फॉर्मेट सीखेंगे तो यहां से हम हटा के उसे सही करेंगे। और ये सही करने का मतलब ये मत समझना कि हमारा पी एंड एल गलत सीख रहे हैं, नहीं, हम cash flow statement बनाने के लिए यहां से हटाएंगे। सेम यहां से कुछ इनकम जनरेट हो सकता है। क्या क्या इनकम जनरेट हो सकता है, जैसे रेंट रिसीव, रेंट का रिसीव हो सकता है। तो रेंट रिसीव किस पे हुआ होगा भाई, इन्वेस्टमेंट पे तो हुआ होगा हमारा रेंट रिसीव। इन्वेस्टमेंट मैंने कहीं पे एक मकान लेके छोड़ा होगा, वहां से किराया आ रहा हो तो इन्वेस्टमेंट। तो इससे रिलेटेड एक्सपेंस इसी का पार्ट माना जाएगा और इससे रिलेटेड इनकम इसका पार्ट माना जाएगा। सर क्या इससे कोई एक्सपेंस नहीं हो सकता? नहीं, मैं कहीं पैसे भी लगाऊं और किसी और को और पैसा दूं तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। इससे हमेशा क्या होगा, इनकम आएगा। अब एक बात और सर, इससे जो भी पैसा हमारा, इसका हमारा क्या होगा, इससे मैक्सिमम क्या होगा, इनफ्लो होगा या आउटफ्लो होगा? सोचो, आउटफ्लो, क्योंकि हमेशा एसेट्स को क्या करेंगे, खरीदेंगे। बेचने पे हमारा इनफ्लो तो होता है, बेचेंगे तो हमारे पास पैसे आएगा, तो वो तो इनफ्लो का पार्ट माना जाएगा। लेकिन कोई भी बिजनेसमैन एसेट्स को इतनी जल्दी नहीं बेचता, वो ज्यादा से ज्यादा क्या करता है, अपने एसेट्स को खरीदता है। तो यहां पे जनरली जितने भी आंसर निकलेगा वो आउटफ्लो में आएगा, और इसके अंदर हमारा आंसर क्या आएगा, इनफ्लो के अंदर आएगा। इसके अंदर डिपेंड करता है सिचुएशन पे। तो अभी मैं कुछ पॉइंट, मैंने बेसिकली आपको एक टर्म डिफाइन किया कि कौन सा आइटम कहां से रिलेटेड होगा, और भी हम एक्सप्लेन करेंगे। फिर भी मैं आपसे पूछता हूं सेल्स बताओ किसका पार्ट है, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट है। आपसे मैं पूछता हूं डेटर किसका पार्ट है, ऑपरेटिंग। देखो डेटर कहां है, करंट एसेट्स का पार्ट है। आपको यह भी मेमोराइज रखना है कि हमारे एसेट्स के भी दो टुकड़े यहां पे होंगे। मैंने बोला outstanding liability, outstanding salary operating activity का पार्ट है। मैंने बोला फिक्स एसेट्स इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट। मैंने बोला आपका बिल्स पेबल ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट है। मैंने आपसे बोला interest receive on investment, invest interest receive on investment, तो यहां से रिसीव हुआ है, ठीक है ना। डिविडेंड पेड फाइनेंसिंग का पार्ट है। Dividend receive investing, dividend paid, आप लोग शेयर होल्डर हो, आप सबने मेरी कंपनी में इन्वेस्ट किया है, मैं आपको शेयर्स पे डिविडेंड दूंगा तो मेरे लिए खर्चा है, लेकिन किससे रिलेटेड खर्चा है, फाइनेंस से, क्योंकि कैपिटल से रिलेटेड है। डिविडेंड रिसीव, मैंने किसी और कंपनी में पैसा इन्वेस्ट किया है शेयर में, वहां से मुझे डिविडेंड मिलेगा, तो इन्वेस्टमेंट पे डिविडेंड मिल रहा है, तो इन्वेस्टमेंट पे मिल रहा है, तो किसका पार्ट माना जाएगा, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट माना जाएगा। Loss by fire, Loss by theft, loss on sale of fixed assets, loss on sale of fixed assets. अब देखो loss on sale of fixed assets का मतलब है कि हमारा एसेट्स को हजार वाले एसेट्स को मैंने कितने में बेच दिया, उससे सस्ते में बेच दिया। तो एक्चुअल में देखा जाए तो इससे रिलेटेड खर्चा है, है ना। मैंने बोला इससे रिलेटेड हमेशा इनकम को रिकॉर्ड करना है, अगर इससे रिलेटेड खर्चा हुआ तो यहां आ जाना आप। समझ में आया बात आपको? इससे रिलेटेड अगर खर्चा हुआ तो आपको कहां आना पड़ेगा, ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंदर आना पड़ेगा। अगर मैं बोलता हूं रेंट रिसीव तो बिल्कुल इन्वेस्टिंग एक्टिविटी, अगर मैं बोलता हूं रेंट पेड तो operating activity, loss on sale of fixed assets तो इससे रिलेटेड है फिक्स एसेट्स, लेकिन ये इनकम तो नहीं है मेरे हिसाब से, एक तरीके से नुकसान खर्चा है ये, तो कहां का पार्ट मानेंगे हम, ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट मानेंगे। गुडविल रिटर्न ऑफ, मेरा पहले पांच लाख का गुडविल था, अब तीन लाख का बच गया, दो लाख का नुकसान हो गया, गुडविल रिटर्न ऑफ। सबसे पहले गुडविल किसका पार्ट है ये बताओ, फिक्स एसेट्स का पार्ट है, तो वैसे तो होना चाहिए इन्वेस्टिंग का, लेकिन गुडविल रिटर्न ऑफ मतलब नुकसान, तो कहां का पार्ट आ जाएगा, ऑपरेटिंग का। गुडविल इंक्रीज हो गया इन्वेस्टिंग, वाई, क्योंकि बढ़ रहा है हमारा ये एसेट्स, नुकसान नहीं फायदे की हम बात करेंगे। पेटेंट रिटर्न ऑफ ऑपरेटिंग का, पेटेंट इंक्रीज इन्वेस्टिंग का, मशीनरी इंक्रीज इन्वेस्टिंग का, ठीक है। डेप्रीशिएशन, देखो आप ऐसा कोऑर्डिनेट मत करना सर, डेप्रीशिएशन तो मशीनरी पे लग रहा है, तो मैंने बोला ना खर्चा है, खर्चा कहां चले जाएगा, इसका शिफ्ट हो जाएगा ऑपरेटिंग में। क्लियर हो रहा है आपको? तो आपको इतने जजमेंट लेने में ठीक रहेगा कि भाई कौन सा खर्चा कौन सा इनकम। एक नंबर तीन नंबर में क्वेश्चन भी आएगा, तीन से चार पॉइंट दे देंगे आपको और बोलेंगे ये कौन से हेड में आना चाहिए बताइए। हेड का मतलब ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट है, हेड का मतलब फाइनेंसिंग एक्टिविटी का पार्ट है, या फिर आपका आप सॉरी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी का पार्ट है या फाइनेंसिंग। ये क्लियर है? ऑपरेटिंग में क्या आएगा, फाइनेंसिंग में क्या आएगा, ये अच्छे से क्लियर होना चाहिए। फॉर्मेट तो बस एक औपचारिक है कि मैं फॉर्मेट करूंगा और वहां पे लिख के बताऊंगा जी ऐसे ऐसे होगा आपका, और उसको आप आराम से सॉल्व भी कर लोगे, और दो या तीन एडजस्टमेंट है ट्वेल्थ क्लास लेवल पे वो इजीली हम सीख भी जाएंगे। लेकिन वो तब तक नहीं सीखा जा सकता जब तक कि हमें कौन सा खर्चा, कौन सा इनकम, कौन सा एसेट्स, कौन सा लाइबिलिटी किससे रिलेट करेगा वो पता होना चाहिए, ठीक है। अब मैं यहां पे और कुछ भी चलो एग्जाम्पल मैं लेता हूं। सपोज करो क्रेडिट सेल्स ऑपरेटिंग का पार्ट, ठीक है, लेकिन क्रेडिट सेल्स यहां पे भी आता है और आपका वैसे डेटर का पार्ट भी माना जाता है। बिल्स रिसीवेबल ऑपरेटिंग एक्टिविटी का हमारा पार्ट माना जाएगा। <laughs> इसके बाद इंटरेस्ट ऑन आपका मान लो इंटरेस्ट ऑन बॉन्ड फाइनेंसिंग का, ठीक है। इंटरेस्ट ऑन बॉन्ड किसका है? फाइनेंसिंग का है। तो इसके साथ अब इलेक्ट्रिसिटी बिल जो भी है सारा इसका पार्ट, ये पॉइंट तो क्लियर है आपको, किसी को इसमें कोई दिक्कत? अब हम एक एक करके पहले हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी सीखेंगे, एक क्लास दो क्लास जो भी लगे ऑपरेटिंग को सीखने में, फिर हम इन्वेस्टिंग सीखेंगे, फाइनेंसिंग, और जब तीनों सीख जाएंगे तो तीनों के आंसर को क्लब कर देंगे तो हमारा एक तैयार हो जाएगा cash flow statement. Cash flow statement ये वाला पार्ट नहीं है, cash flow statement ये वाला पार्ट नहीं है, cash flow statement ये है हमारा। अगर इन तीनों को जोड़ दिया जाए तब जाके हमारा बनेगा क्या, cash flow statement हमारा बन जाएगा। चलिए यहां तक हमें पॉइंट क्लियर हो गया कि किसको हमें ऑपरेटिंग में डालना है, किसको इन्वेस्टिंग में। इसी चीज को ना मैं और डिस्क्राइब कर देता हूं। अगर ऑपरेटिंग एक्टिविटी को जानना है तो आपको ध्यान रखना पड़ेगा किस किस पॉइंट को, मैं उसको भी एक्सप्लेन कर देता हूं। <coughs> अगर cash flow statement जानना है तो किस किस पॉइंट को ध्यान रखना है। एक तो हमें ध्यान रखना पड़ेगा प्रॉफिट एंड लॉस को। सर प्रॉफिट एंड लॉस या ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस, मैं इसको बोल देता हूं स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस, ये ठीक रहेगा, इसमें सब कुछ आ गया। स्टेटमेंट प्रॉफिट एंड लॉस को ध्यान में रखना पड़ेगा, और एक ध्यान में रखना पड़ेगा हमें करंट एसेट्स, और एक ध्यान में रखना पड़ेगा करंट लाइबिलिटी। ये तीन चीजों को ध्यान में रखना पड़ेगा। सर प्रॉफिट एंड लॉस में से क्या ईच एंड एवरी आइटम को शो करेंगे? नहीं। प्रॉफिट एंड लॉस में से हम किस किस आइटम को पिक करके एड लेस करेंगे तो वो देखते हैं। प्रॉफिट एंड लॉस में तीन तरीके के हमें आइटम मिलेगा यहाँ पे। अगर मैं प्रॉफिट एंड लॉस की बात करूं तो यहां तीन तरीके का आइटम होगा। तीन तरीके का कौन कौन सा आइटम होगा? एक होगा हमारा नॉन कैश आइटम, एक होगा नॉन कैश आइटम, एक इसके अंदर होगा income, income relate to investing activity, investing activity. अभी इसके एग्जाम्पल भी लूंगा मैं और इसको और भी एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। तीसरा क्या होगा? तीसरा होगा expense, expense relate to financing activity, financing activity. Third one हमारा ये रहेगा। इसके एग्जाम्पल, नॉन कैश आइटम के example, point number one depreciation, point number two goodwill written off, point number three preliminary expense, Expense written off. Point number four, loss on sale of fixed assets. Point number five, general reserve. चलो जनरल रिजर्व को तो अलग से ले लेंगे हम, नॉन कैश में नहीं रखते। Point number five, loss by fire. मैंने पांच पॉइंट लिखा है, और भी पॉइंट है, बस मैं एग्जाम्पल के तौर पे पांच पॉइंट लिख रहा हूं। ये वो सारे पॉइंट लिखे हैं जो प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाए जाते हैं, और प्रॉफिट एंड लॉस में दिखाए जाने के साथ साथ ये हमारे कहीं ना कहीं एक्सपेंस के तरीके से दिखाए जाएंगे डेबिट साइड में, लेकिन इसमें कैश किसी को नहीं देना होता। अगर मैं मशीनरी पे डेप्रीशिएशन लगा रहा हूं और मेरा एसेट्स कम हो रहा है तो मैं किसी को डेप्रीशिएशन के पैसे दे करके नहीं आऊंगा। अगर मेरा गुडविल रिटर्न ऑफ हो रहा है या पेटेंट रिटर्न ऑफ हो रहा है, चार लाख का पहले मेरा गुडविल था, अब तीन लाख का हो गया, तो एक लाख रुपए का जो कमी आया तो वो मैं किसी को पेमेंट नहीं करूंगा। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस जो स्टार्टिंग के खर्चे होते हैं उसको हम राइट ऑफ करते हैं ओवर the life, उसके अंदर कुछ हमारा अकाउंटिंग स्टैंडर्ड फॉलो करके फिर उसको हम राइट ऑफ करते हैं, या फिर क्वेश्चन में गिवन होता है राइट ऑफ। तो ये भी हमारा किसी को पैसे देना नहीं होता, पेमेंट तो हो जाता है सबसे पहले वाले साल में, और हर साल में हम बारी बारी करके इसको दिखाते रहते हैं। Loss on sale of fix assets, हमने दस लाख का एसेट्स मैंने आठ लाख में बेच दिया तो दो लाख का नुकसान हुआ, तो दो लाख क्या मैं किसी को पेमेंट करके आऊंगा? नहीं करके आऊंगा। लॉस बाय फायर, मेरे गोडाउन में आग लगने की वजह से मेरा माल जल जाता है तो नुकसान है, और पी एंड एल में दिखा रहे हो ये भी ठीक है, लेकिन इसमें पेमेंट आपका गया क्या? नहीं गया। तो आप बताओ ये मेरे प्रॉफिट को क्या कर रहा है, कम कर रहा है या ज्यादा कर रहा है? लेकिन मेरे कैश को क्या कम कर रहा है ये? हमें प्रॉफिट को कैश तक लेके जाना है तो हमें क्या करना चाहिए प्रॉफिट में बताओ? इसे ऐड करना चाहिए। सिंपल, देखो आपको अगर कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा तो आप ही खुद बता दोगे सर इसे ऐड करना पड़ेगा, और कौन से एक्टिविटी से रिलेटेड है ये, तो ऑपरेटिंग में ही ऐड करेंगे भाई, ठीक है। कौन से ऑपरेटिंग से रिलेटेड है तो ऑपरेटिंग में ऐड करेंगे। अगले पॉइंट पे चलते हैं, income relate to financing activity. इसके भी एग्जांपल, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी। जनरली हमारा जो इनकम जनरेट होता है सिर्फ एक सेल्स, कमीशन रिसीव और डिस्काउंट रिसीव, ये तीन तरीके के इनकम को छोड़ दो, बाकी सारे इनकम हमारे होते हैं एसेट से जनरेट होते हैं, जो कि रिलेट कहां से करेगा हमारा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से। तो अगर इनकम इन्वेस्टिंग एक्टिविटी से है तो आप ऑपरेटिंग एक्टिविटी में क्यों दिखा रहे हो? आप अपने ऑपरेटिंग एक्टिविटी में दिखाने का मतलब जब आपने पी एल बनाया तो रेंट रिसीव यहां पे क्यों दिखाया आपने? रेंट रिसीव किसका पार्ट होना चाहिए था?
इन्वेस्टिंग। और इन्वेस्टिंग एक्टिविटी आप जानते हो कि investing activity P and L का आइटम नहीं शो कर सकते। इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में सिर्फ फिक्स एसेट्स और इन्वेस्टमेंट और उससे होने वाला इनकम होना चाहिए। तो सेम हमने प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा रखा है इसे, जिसकी वजह से हमें कैश का एक्चुअल फ्लो कहां से हो रहा है वो कंपेयर नहीं कर पा रहे, वो एनालिसिस नहीं कर पा रहे। तो बोला जाता है ये हमारे प्रॉफिट को अननेसेसरी बढ़ा रहा है, लेकिन ये जो बढ़ा रहा है कैश क्या इनफ्लो हो रहा है, बिल्कुल इनफ्लो हो रहा है, लेकिन वो तो इसका पार्ट है। तो हमें क्या करना चाहिए, rent receive example, interest receive, dividend receive, ये सारे इनकम है। और ये इनकम किसकी वजह से है, फिक्स एसेट्स की वजह से है या इन्वेस्टमेंट की वजह से है। तो ये एसेट्स अगर फिक्स एसेट्स या इन्वेस्टमेंट की वजह से है तो ये इनकम हमारे पी एंड एल के प्रॉफिट को बढ़ा रहा है, और इसे हमें पी एंड एल में क्या कर देना चाहिए, प्रॉफिट में माइनस। हम नेट प्रॉफिट पिक करेंगे, नेट प्रॉफिट में इसे तो प्लस कर देंगे और इसको माइनस कर देंगे, तो कहीं ना कहीं हम क्या कर सकते हैं, उस cash flow statement को रेक्टिफिकेशन कर सकते हैं, रिकंसिलेशन। इसके बाद थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट है expense relate to financing activity. मैं interest on loan P and L में दिखाता हूं। अभी मैं आपसे पूछूं सर बताओ इंटरेस्ट ऑन लोन किसका पार्ट है, आप बोलोगे सर फाइनेंसिंग का है, तो फाइनेंसिंग का पी एंड एल से कोई कनेक्शन नहीं है। डिविडेंड पेड मैं पी एंड एल में दिखा देता हूं, जबकि उसको वहां पे नहीं आना चाहिए। तो expense relate to financing activity example क्या क्या हो सकता है, जैसे इंटरेस्ट पेड, जैसे क्या हो सकता है डिविडेंड पेड। ये दो एग्जाम्पल मैंने लिखे। इस आइटम को हमने प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में दिखाया और इसकी वजह से ऑपरेटिंग एक्टिविटी हमारा कुछ और अलग आ सकता है। तो यानी मैंने अपना खर्चा दिखा के प्रॉफिट को कम किया हुआ है, तो हमें प्रॉफिट को कैसे ठीक करना है, प्लस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले ऑपरेटिंग एक्टिविटी को अगर जानना चाहते हो तो प्रॉफिट एंड लॉस में से कुछ आइटम को हमें, पूरा प्रॉफिट एंड लॉस हमें गिवन होगा, तो उसमें से कुछ आइटम को निकाल के ऐड कर देंगे और कुछ आइटम को निकाल के माइनस करेंगे। इसको ऐड करना होगा, इसको ऐड करना पड़ेगा और in income relate to investing activity को क्या करना पड़ेगा, माइनस। ठीक है, चलो अब इसके बाद इसकी बात करते हैं थर्ड वन। मैं क्योंकि इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के डिस्कशन तो बाद में करूंगा, आज ऑपरेटिंग एक्टिविटी की सिर्फ कर रहा हूं मैं। करंट एसेट्स और एक बात करेंगे हम करंट लाइबिलिटी। <coughs> अब करंट एसेट्स की मैं बात करता हूं तो करंट एसेट्स में बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल है जिसके अंदर मान लो मैंने उधार माल खरीदा, ठीक है, तो हमारा स्टॉक इंक्रीज हो रहा है, उधार माल खरीदेंगे तो स्टॉक इंक्रीज हो रहा है, लेकिन पैसे का फ्लो नहीं हो रहा कहीं भी। या फिर उधार माल बेचा तो सेम ऐसे पैसे का फ्लो नहीं हो रहा। तो करंट एसेट्स के अंदर देखा जाए तो बिजनेस का अगर करंट एसेट्स, अगर बिजनेस का एसेट्स इंक्रीज होता है तो बताओ क्या होगा, बिजनेस के लिए बेनिफिशियल है या बिजनेस के लिए बैड है एक तरीके से? अगर एसेट्स इंक्रीज हो रहा है तो सिंपल है भाई, बिजनेस का जितना एसेट्स बढ़ रहा है तो क्या बोलोगे, बिजनेस बिजनेस बहुत अच्छा काम कर रहा है, बिजनेस के लिए गुड है। तो यहां पे इस एक्टिविटी से हमें क्या देखना होगा, हमेशा दो साल का डेटा मिलेगा जिससे कंपेयर कर करके लिखेंगे हम। इस एक्टिविटी में देखना पड़ेगा हमें कि अगर आपका ये प्लस हो रहा है, प्लस होने का रीजन पता है क्या है, मैंने क्या करा होगा, उधार माल बेच दिया होगा तो स्टॉक चला गया मेरा, ठीक है, स्टॉक चला गया, डेटर बढ़ गया मेरा। उधार माल बेचने से जो स्टॉक मैंने खरीदा था कैश दे के, उसके बदले तो मेरा पैसा आया ही नहीं है, ठीक है। तो इसके अंदर करंट एसेट्स के अंदर क्या देखना होगा, प्लस करना पड़ेगा कुछ आइटम को और माइनस। कौन से आइटम को प्लस करना पड़ेगा, अगर करंट एसेट्स मेरा डिक्रीज हो रहा हो। बेसिकली कॉन्सेप्ट एक एप्लीकेबल होता है, इनफ्लो को ऐड करो और आउटफ्लो को माइनस करो, ये कॉन्सेप्ट लगता है। लेकिन वो यहां तो नहीं लगता, बाकी सब पे लगेगा वो, ये इसको छोड़कर बाकी सब पे। इनफ्लो क्या होना चाहिए, ऐड। इनफ्लो का मतलब जब पैसे रिसीव करोगे तो उसको प्लस कर देना, और जब पैसे पेमेंट करोगे तो क्या करोगे। अब मुझे बताना, मेरा अगर मैं माइनस की बात करूं तो <coughs> अगर मैं सॉरी पहले मैं प्लस की बात करता हूं। मान लो मेरा डेटर कम हो गया, डेटर कम हो गया मेरा, डेटर क्या है, करंट एसेट्स है। अगर मैं बात करता हूं डेटर कम हो गया तो पैसे का क्या हो रहा होगा, सोचो, इनफ्लो हो रहा होगा या आउटफ्लो हो रहा होगा? इनफ्लो हो रहा होगा, कैश आ रहा है। लेकिन आप हमेशा जब भी कंपैरिजन करना, ये मानना कि करंट एसेट्स का हमारा कैश पार्ट ही नहीं है, इसी के बारे में तो सीख रहे हैं, तो इस पार्ट को कैश बैंक को हटा के सोचना है आपने, ठीक है। डेटर मेरा कम हो गया, पहले एक लाख का डेटर था, अब मेरा डेटर हो गया मान लो पचास हजार का। तो दो रीजन हो सकते हैं, एक तो बैड डेट्स, एक हो सकता है कैश। तो बैड डेट्स नहीं हुआ, ये भी क्लियरिटी दे दूं मैं। तो एक लाख का डेटर पचास कैसे बना, पचास मिला होगा, इनफ्लो हुआ, यानी मेरा डेटर कम हो रहा है। डेटर कम हो रहा है, इसका मतलब क्या है, एसेट्स घट रहा है, बढ़ रहा है, घट रहा है। तो डेटर कम हो रहा है तो मेरा क्या होगा, हमारा इनफ्लो होगा। डेटर कम होगा तो हमारा इनफ्लो होगा, तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, इसे प्लस करना चाहिए। यानी अगर करंट एसेट्स मेरा डिक्रीज हो रहा हो तो हमें क्या करना पड़ेगा, प्लस। पहले लॉजिक समझो, inflow will be added, इनफ्लो हमारा डेटर अगर कम हुआ तो हमारे पास कैश रिसीव होगा, इनफ्लो ऐड होगा। कैश को छोड़ दो, ऐसे मत सोचना सर डेटर कम हो रहा है तो कैश भी तो बढ़ रहा है, नो इंपैक्ट, नहीं, कैश को हटा दो, करंट एसेट्स का पार्ट हमारा कैश नहीं माना जाएगा इस चैप्टर के लिए, सिर्फ वो कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट माना जाएगा, बाद में देखेंगे। डेटर कम हुआ, डेटर कम होने से क्या हो रहा है, इनफ्लो, इनफ्लो हो रहा है तो ऐड करना चाहिए माइनस करना चाहिए, यानी सिंपल सा लॉजिक यहां से निकल कर आता है, जब कभी भी करंट एसेट्स कम आएगा तो आपके पास इनफ्लो होगा, जब कभी भी करंट एसेट्स कम होगा तो आपका क्या होगा, इनफ्लो होगा। जैसे प्रीपेड एक्सपेंस, मैंने किसी को दो महीने का एडवांस दे रखा था, मैंने उससे ले लिया, तो प्रीपेड एक्सपेंस था, जैसे ही मैं लूंगा तो वो प्रीपेड एक्सपेंस क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, तो इनफ्लो होने की वजह से। तो इसलिए जब कभी भी करंट एसेट्स कम होगा तो क्या करेंगे हम, उसको प्लस। अब मैं बढ़ने की बात करता हूं, करंट एसेट्स बढ़ेगा तो हमारा आउटफ्लो होगा। मान लो मैंने नगद सामान खरीदा, स्टॉक बढ़ गया ना, एसेट्स बढ़ रहा है नहीं बढ़ रहा, कैश को छोड़ देना आप, मैंने बोला कैश को इन्वॉल्व मत करना, तो एसेट्स बढ़ रहा है तो इसका मतलब मेरा आउटफ्लो हो रहा है या इनफ्लो हो रहा है, आउटफ्लो, तो इसको क्या होना चाहिए, माइनस होना चाहिए। इसका मतलब मेरा प्लस, आ, मैंने क्या कहा है यहाँ पे, अगर मेरा यहाँ पे ये सिंबल हटा देता हूं नहीं तो कंफ्यूजन होगी। मैं एक बात बता दूं कि अगर हमारा करंट एसेट डिक्रीज हो रहा हो तो हम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में क्या करेंगे, प्लस करेंगे। एग्जाम्पल डेटर, अगर मेरा करंट एसेट्स इंक्रीज हो रहा हो तो क्या होगा, आउटफ्लो होगा, तो हमें क्या करना पड़ेगा, माइनस, जैसे स्टॉक परचेज। समझ में आया क्या आपको? ठीक है। अब इसको सिंपल तरीका याद रखने का क्या है, देखो <coughs> करंट एसेट्स का डिक्रीज होना बिजनेस के लिए क्या है, गुड या बैड? बैड है बिजनेस के लिए, तो उसे हम ऐड करेंगे, ठीक है। और करंट एसेट्स का इंक्रीज होना क्या है, गुड, उसको माइनस करेंगे। तो सर इसके ऊपर अलग, इसके ऊपर भी मैं ऐसे ही कॉन्सेप्ट लगाऊंगा जिससे आपको याद हो जाए, एक ही कॉन्सेप्ट लगेगा यहाँ पे। क्रेडिटर, अब क्रेडिटर की मैं बात करता हूं, मैंने क्रेडिटर को पेमेंट किया, क्रेडिटर को जब पेमेंट करूंगा तो मेरा आउटफ्लो होगा इनफ्लो होगा, आउटफ्लो होगा, पैसे क्या होंगे, चले जाएंगे। या मैं क्रेडिटर की बात करता हूं, अब देखो यहां पे क्या कॉन्सेप्ट लगाना है आपको, आउटफ्लो और इनफ्लो से ही सोच रहा है हमें। तो यहां पे अगर आपका इंक्रीज हो रहा हो क्रेडिटर, क्रेडिटर कब इंक्रीज होगा, उधार माल खरीद लोगे, नो फ्लो आइटम है आपका, नो फ्लो आइटम क्या होना चाहिए आपका कैश फ्लो में, प्लस होना चाहिए। यहां पे मैंने बताया नो फ्लो आइटम क्या है आपका, प्लस हो जाएगा। अगर मेरा क्रेडिटर इंक्रीज होगा तो हम क्या करेंगे, प्लस करेंगे कहां पे, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। अगर हमारा करंट लाइबिलिटी डिक्रीज होगा तो हम माइनस करेंगे कहां पे, ऑपरेटिंग एक्टिविटी में। कॉन्सेप्ट भी अभी देख लेंगे, इसका एग्जाम्पल भी देख लेंगे, नहीं तो फॉर्मेट बनाते टाइम पे तो हमें पता चल ही जाएगा कैसे इंपैक्ट आ रहा है। पहले हमें याद रखने का एक तरीका पता चल जाए, उसके बाद मैं कॉन्सेप्ट पे आ जाऊंगा। देखो यहां पे अगर क्रेडिटर बढ़ रहा है क्रेडिटर बढ़ रहा है तो बिजनेस के लिए क्या है बताओ, बैड या गुड? बैड है एक तरीके से, और यहां पे भी डिक्रीज हो रहा है तो एक तरीके से क्या है, बैड। ठीक है, तो आप करंट एसेट्स हो चाहे करंट लाइबिलिटी, कब बैड होगा ये तो डिसीजन ले ही सकते हो। तो अगर बैड हो रहा हो तो उसे क्या करेंगे हम, ऐड कर देंगे। ठीक है, मैंने बोला मेरा क्रेडिटर कम हो गया या क्रेडिटर बढ़ गया तो बिजनेस के लिए क्या है, लाइबिलिटी बढ़ रहा है, इसका मतलब बैड है, ऐड करना है। मेरा स्टॉक कम हो गया, बिजनेस के लिए क्या है, स्टॉक कम हो गया, बिजनेस के लिए फेवर में तो नहीं, अनफेवरेबल है, तो इसे क्या करेंगे, ऐड। और जो बिजनेस के लिए गुड है उसको माइनस करेंगे। रिवर्स सोचना है। इंक्रीज हो गया मेरा एसेट्स, लॉजिक बता दिया था, स्टॉक परचेज किया तो माइनस, और मेरा यहां माइनस कब किया मैंने, जब डिक्रीज हो गया। अब बताओ ये जब डिक्रीज होगा हमारा लाइबिलिटी तो बिजनेस के लिए क्या है, गुड है। तो मैंने यहां पे भी कॉन्सेप्ट लगाया कि अगर गुड हो रहा हो, इंक्रीज हो रहा हो तो क्या करना आप ऑपरेटिंग एक्टिविटी में, और इसको भी क्या करना, माइनस करना। ठीक है, अब देखो आपसे मैं कॉन्सेप्ट पूछता हूं, इसी को ध्यान रख के सिर्फ आपको जवाब देना है। मैंने बोला मेरा बिल्स रिसीवेबल पहले पांच लाख का था, अब छह लाख का हो गया, क्या करना चाहिए, माइनस, क्योंकि बिजनेस के लिए क्या है, गुड है। मेरा बिल्स पेबल पहले पांच लाख का था, अब आठ लाख का हो गया, प्लस करना चाहिए, क्यों, क्योंकि बिजनेस के लिए बैड है। तो सिंपल सा लॉजिक है, जो चीजें बिजनेस के लिए बैड होगा, करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी के ऊपर अप्लाई करना है, उसे क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, और जो गुड होगा उसे क्या करेंगे, लेस, और कैश इसका पार्ट। अगर ये सारी चीजें, अगर ये पॉइंट ये पॉइंट, इसी को मैं एक फॉर्मेट में डिस्क्राइब करूंगा तो हमारा एक स्टेटमेंट बन जाएगा। जैसे मैं ये सब लिखूंगा प्लस प्लस माइनस, फिर इसे प्लस, फिर यहाँ पे कुछ आइटम लिखूंगा, increase in current asset, decrease in current liability, plus minus करके दिखाऊंगा, तो एक कहीं ना कहीं स्टेटमेंट बनेगा। उसी स्टेटमेंट को मैं नाम दे दूंगा cash flow from operating activity. तो पहले आपको ये पता होना चाहिए ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाने के लिए क्या क्या करना है। ठीक है, तो अभी तक हमने क्या सीखा, ऑपरेटिंग एक्टिविटी के अंदर क्या आइटम आएगा, इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के अंदर क्या आइटम आएगा, फाइनेंसिंग एक्टिविटी के अंदर क्या आइटम आएगा। ऑपरेटिंग एक्टिविटी बनाने के लिए प्रॉफिट एंड लॉस में से रेंट दे रखा है, रेंट को कुछ मत करो, ये इंफॉर्मेशन को हमें पिक करना है सिर्फ एडलेस के लिए। और करंट एसेट्स और करंट लाइबिलिटी में गुड है तो माइनस और बैड है तो, और कैश और बैंक को, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का जो पार्ट होता है उसको हम करंट एसेट्स का पार्ट ही नहीं मानेंगे सिर्फ इस चैप्टर के लिए। ठीक है, क्लियर। अब एक बार आप ये नोटिंग करो, फिर इसका जो लॉजिक है जब हम क्वेश्चन करेंगे तो मैं वहां पे फिर क्लियर करूंगा। ठीक है ना, इसको एक बार नोट कर लो फटाफट।
आपके बुक का इलस्ट्रेशन नंबर वन, मैं कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, बस आपको इसमें बताना है कि ये ऑपरेटिंग एक्टिविटी का पार्ट है या नहीं है। आपको इसके अंदर बहुत सारे पॉइंट्स गिवन है और उसमें से डिसाइड करके बताना है कि कौन कौन सा आइटम आपका ऑपरेटिंग एक्टिविटी से रिलेट करता है। जैसे cash receive from sale of goods, operating activity, क्योंकि सेल ऑफ गुड्स है। Cash paid purchase of goods operating activity का। Payment salary and wages operating का part. Payment of interest on loan, ये ऑपरेटिंग का पार्ट नहीं है और हमें पता है ये फाइनेंसिंग का पार्ट है। रीपेमेंट ऑफ लोन फाइनेंसिंग का पार्ट है। Purchase of machinery investing operating का पार्ट नहीं है। डिविडेंड पेड फाइनेंसिंग का पार्ट है। Sale of car in cash, car paid किया है, कार को सोल्ड किया है, कार हमारा फिक्स एसेट्स होता है तो वो इन्वेस्टिंग का पार्ट है। कमीशन रिसीव का पार्ट, कमीशन मैंने बोला कमीशन रिसीव, डिस्काउंट रिसीव, ये दोनों जो पॉइंट्स हैं आपके ये ऑपरेटिंग के रहेंगे। Cash receive from trade receivable, debtor से, डेटर कहां का पार्ट है? करंट एसेट्स, और करंट एसेट्स कहां का पार्ट है? ऑपरेटिंग, तो ये भी हमारा किसका पार्ट है? ऑपरेटिंग का आपका पार्ट है। ऐसे ही आ जाते हैं question number three, illustration number three पे। इलस्ट्रेशन नंबर थ्री आपके बुक का, eighth point, sale of car in cash. Car क्या है हमारा? फिक्स एसेट्स है, तो वो इन्वेस्टिंग से रिलेटेड होगा। मैंने बोला इन्वेस्टिंग से जो भी पैसा रिसीव होगा, इनफ्लो आउटफ्लो और इनकम, इन्वेस्टिंग का एक्सपेंस सिर्फ ऑपरेटिंग में जाता है। यहां पे होता है loss on sale of car, तो कहां का पार्ट होता है वो? ऑपरेटिंग का होता है। ठीक है। Third point, identify out of the following transaction are classify show the investing activity. आपको चूज करके बताना इन्वेस्टिंग, वैसे तो हम सारे एक्टिविटी बता सकते हैं। Cash proceeds from sale of fix assets investing का पार्ट है। Cash paid for purchase of stock in trade operating का पार्ट है, इन्वेस्टिंग का पार्ट नहीं है। रीपेमेंट ऑफ लोन फाइनेंसिंग का investing. Debenture purchase, debenture purchase मैंने किसी कंपनी का परचेज किया है, ये आएगा इन्वेस्टिंग का पार्ट। लोन एडवांस, किसी को लोन दे दिया, इन्वेस्टिंग का। परचेज ऑफ पेटेंट इन्वेस्टिंग का पार्ट है। इलस्ट्रेशन नंबर फिफ्थ पे आ जाओ।
Fifth, identify out of financing activity find करना है, ठीक है। Repayment of loan financing, proceeds issue of shares financing, debenture subscribe by the company, ध्यान देना, debenture subscribe by the company, company ने किसी और कंपनी के डिबेंचर को खरीदा है, इन्वेस्टिंग का पार्ट माना जाएगा, ये फाइनेंसिंग का नहीं है। Redemption of preference share financing का पार्ट है। इंटरेस्ट पेड फाइनेंसिंग का पार्ट, डिविडेंड पेड फाइनेंसिंग का part, increase in bank overdraft, ये कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का पार्ट है। देखो इस पे एक डिस्प्यूट था पहले, वो रिजॉल्व हो गया। जो बैंक ओवरड्राफ्ट है या कैश क्रेडिट है, जब हम फाइनेंसिंग एक्टिविटी करेंगे तो उस पर डिटेल में डिस्कशन करेंगे, ये फाइनेंसिंग का ही पार्ट होता है। कैश या बैंक और बैंक ओवरड्राफ्ट दोनों अलग है। Bank overdraft is a liability, लेकिन वो करंट लाइबिलिटी नहीं माना जाता, उसे हम एक तरीके से लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी मान के करते हैं। क्यों, लॉजिक भी देखेंगे, इसे फाइनेंसिंग का पार्ट मानना है आपको, ठीक है। तो increase issue of bonus share, अब बताओ बोनस शेयर इशू किया है, ये हमारा cash flow statement का ही पार्ट नहीं माना जाता। क्यों? क्योंकि बोनस इशू में ना तो मेरा पैसा आता है ना ही मेरा पैसा जाएगा, तो इसे नहीं माना जाएगा। कई बार लॉस माना जाता है, ठीक है, इसका यहां पार्ट नहीं होगा।